नमस्कार, मैं हूँ atulsinghal। स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम namoimpact में। दोस्तों, आज हम बात करेंगे स्टार्टअप की और इसके लिए चर्चा हम करेंगे software technology park of India के डीजी अरविंद कुमार जी से। आजकल बच्चों के अंदर एक रुझान है अपना स्टार्टअप शुरू करने का और software technology park इसमें बच्चों की मदद करता है, लेकिन ये पूरी क्या योजना है इस बारे में हम जानेंगे अरविंद जी से। बहुत बहुत स्वागत है जी आपका हमारे कार्यक्रम में।
धन्यवाद।
जी हाँ, हम आपसे जानना चाहेंगे कि स्टार्टअप क्या है। बहुत हम सुनते हैं आज के बच्चे ये करते हैं, स्टार्टअप क्या है और किस तरीके से आपका ये जो ऑर्गेनाइजेशन है इसमें मदद करता है।
बेसिकली स्टार्टअप लोग समझते हैं कि स्टार्टअप मीन्स कि बहुत कोई छोटा सा ही बिजनेस हो सकता है। स्टार्टअप का बेसिक आइडिया ये है कि आपके दिमाग में कोई आइडिया है और उस आइडिया को आप कॉमर्शलाइज करना चाहते हैं, उसको प्रोडक्ट में कन्वर्ट करना चाहते हैं। वो आइडिया टेक्नोलॉजी से रिलेटेड हो सकता है, नॉन टेक्नोलॉजी से रिलेटेड भी हो सकता है, और उस आइडिया को प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट किया जाए इसके लिए हम लोग, भारत सरकार बहुत तरह से सपोर्ट कर रही है। आपको सिर्फ अगर ये स्टार्टअप रजिस्ट्रेशन करना है तो DPIIT भारत सरकार का एक डिपार्टमेंट है, उसमें आप अपने आप को रजिस्टर्ड कर सकते हैं। Ministry of electronics information technology जो टेक्नोलॉजी से रिलेटेड स्टार्टअप हैं उनको बहुत ज़्यादा सपोर्ट करती है। हमने software technology parks of India में इस तरह की कई स्कीम्स चला रखी हैं जो कि स्टार्टअप को सपोर्ट करें, जिसमें हम लोग वहाँ पे सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप में उनको इंक्यूबेशन स्पेस देते हैं। हमारे पास एक स्कीम है, उसका नाम है नेक्स्ट जनरेशन इंक्यूबेशन स्कीम। उसमें हम 25 लाख रुपए का सीड फंड भी देते हैं। और जो हमारे सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप हैं वो एकेडमिक नहीं है, उनका पर्पज़ है कि किसी के दिमाग में आइडिया है तो उस आइडिया को कॉमर्शलाइज कैसे किया जाए, उसको प्रोडक्ट में कैसे कन्वर्ट किया जाए। और हमारी जो यूनिकनेस है सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप की, वो यूनिकनेस ये है कि ये this is a combination of academician रहते हैं उसमें, इंडस्ट्री के लोग भी रहते हैं, प्रॉब्लम स्टेटमेंट कभी-कभी इंडस्ट्री से भी आती है, क्योंकि इंडस्ट्री भी एसोसिएशन लोग उसमें रहते हैं, इंडस्ट्री एसोसिएशन के लोग, तो उनको मार्केट एक्सेस भी मिल जाती है। और सबसे बड़ा जो हमारा विशेषता है, यूएसपी है, हम सभी जगह पे यूएसपी के रूप में चीफ मेंटर रखते हैं। तो जो चीफ मेंटर होगा वो उस सब्जेक्ट का, उस सब्जेक्ट का अथॉरिटी होगा। मतलब अगर हम कहते हैं कि हमारा एक स्टार्टअप का इकोसिस्टम चेन्नई में फिनटेक को लेके, जिसका नाम फिनब्लू है, तो उसके चीफ मेंटर जो फिनटेक के बहुत अथॉरिटी होंगे, जिनको फिनटेक रियली समझ में आता होगा, जिन्होंने कई ढेर सारे स्टार्टअप चलाए होंगे, प्रोडक्ट्स बनाए होंगे, वो उसके मेंटर हैं। तो इसी तरह से हमारे जो सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप हैं, सभी बड़े डोमेन स्पेसिफिक हैं, जैसे for artificial intelligence, internet of things के लिए हमारा मोहाली में है, इलेक्ट्रॉनिक्स से रिसर्च किसी को करना है तो वो हमारा दिल्ली में है, अगर किसी को मेडी इलेक्ट्रॉनिक्स पे कुछ काम करना है तो वो हमारा लखनऊ में है, उसका नाम मेडी टेक है। तो इस तरह से पूरे हिंदुस्तान भर में हमने बाईस सेंटर फॉर एंटरप्रेन्योरशिप बना रखे हैं, जिसमें कोई भी स्टार्टअप पार्टिसिपेट कर सकता है। हम उसमें समय समय पर आ, कुछ प्रतियोगिताएँ कराते हैं, कुछ कंपटीशन कराते हैं और उन कंपटीशन में पार्टिसिपेट करने के बाद अगर उनका आइडिया हमको लगता है कि अच्छा है, ये कॉमर्शलाइज करने लायक है, तो उनको हम तुरंत सीड फंड देते हैं। और हमको लगता है कि अभी कुछ गैप है तो उनको हम छः महीने के लिए तीस हज़ार रुपये महीने के हिसाब से पहले फंड देते हैं। उस फंड के बाद अपने जो आइडिया था उसको इस फॉर्मेट में लेके आते हैं कि उसको फर्दर कॉमर्शलाइज किया जा सके। फिर हम उसको फिर एवेलुएट करते हैं और वो कंटिन्यूअस हमारे जो मेंटर्स होते हैं उनके गाइडेंस में सब कुछ होता है। और मेंटर्स उनको बताते हैं कि अगर आपको एक यूनिकॉर्न बनना है, आपको बड़ी कंपनी बनना है, तो आपको क्या गलती नहीं करनी है, क्या अच्छा करना चाहिए, ये सब करके एक पूरा सिस्टम बना रखा है। और जिसमें हमारे पास करीब आज की तारीख में 500 स्टार्टअप हैं जो इनरोल्ड हैं और जिनको हम फंड भी देते हैं।
अरविंद जी, आपने बताया कि 22 आपने जगह चिन्हित की हैं जहाँ पर ये सब आपके प्रकल्प चल रहे हैं, लेकिन आपकी बातों से ऐसा लगा कि ये प्रक्रिया काफ़ी जटिल है और ये एक परसेप्शन भी है लोगों के मन में कि सरकार से अगर आपको कुछ मदद लेनी है तो लंबी प्रक्रिया से गुजरना पड़ेगा, उसको किस प्रकार से आप आसान करेंगे?
आ, बस ये मैं आपको बता दूं, ये भी हमारी एक यूएसपी है कि ये जो स्टार्टअप्स हमारे 22 हैं, हम सिर्फ उनको बहुत ही एडमिनिस्ट्रेटिव सपोर्ट देते हैं। अदरवाइज ये पूरी तरह से प्राइवेट ऑपरेटर्स, प्राइवेट लोगों के द्वारा रन होते हैं। जैसा हमने कहा चीफ मेंटर हैं, चीफ मेंटर ही उसका चीफ ऑपरेटिंग ऑफिसर अपॉइंट करता है और ये पूरी तरह से कम्प्लीटली प्राइवेट की तरह चलते हैं। कोई हमारी प्रक्रिया जटिल नहीं है। केवल आपको हमारी वेबसाइट है जो S T P I dot in या S T P I next dot in, इन दोनों में आप वेबसाइट पर जाइए तो जो हमारे कंटिन्यूस प्रोग्राम्स चलते रहते हैं उनका आपको किसी का नाम ओपन चैलेंज प्रोग्राम होता है, किसी का नाम चुनौती होता है। उसमें आप बहुत सिंपल ही छोटा सा फॉर्म होता है, उसमें अपना आप बताइए कि आपका नाम पता क्या है, आइडिया आपका क्या है। उसके 15 से 20 दिन के अंदर हम उस आइडिया के लिए उस बच्चे से बोलते हैं कि आप पिच इन करिए और वो पिच इन करके अगर हमको आइडिया हल्का सा ही पसंद आता है तो हम बहुत जल्दी ही, अगर आइडिया एकदम सही है और उसके कागज़ वगैरह पूरे हैं, कोई डॉक्यूमेंटेशन का इशू नहीं है, तो हम उसको तुरंत जो है फंड कर देते हैं, क्योंकि हम भी चाहते हैं कि वो जल्दी से जल्दी यूनिकॉर्न बने। हम भी चाहते हैं देश में ज़्यादा से ज़्यादा यूनिकॉर्न हो।
लेकिन आपने जैसे बताया कि कुल 500 स्टार्टअप हैं इतने बड़े देश में जहाँ 150 करोड़ की आबादी है, 500 स्टार्टअप आपको नहीं लगता कि काफ़ी कम है?
नहीं, 500 स्टार्टअप वो हैं जो एस टी पी I में रजिस्टर्ड हैं। वैसे हिंदुस्तान में टोटल छिहत्तर हज़ार स्टार्टअप हैं। तो ये मैं अपना वो नंबर बता रहा हूँ जो टेक्नोलॉजी के क्षेत्र में एस टी पी I के सेंटर्स में हैं। कुछ एस टी पी I के सेंटर्स के बाहर रिमोटली भी घर से भी वर्क फ्रॉम होम भी कर रहे हैं या कुछ आई आई टीज़ में भी हैं। तो पूरे हिंदुस्तान में छिहत्तर हज़ार करीब स्टार्टअप हैं जो इनरोल्ड हैं, जिसमें करीब पच्चीस हज़ार ऐसे हैं जो टेक्नोलॉजी में हैं।
छिहत्तर हज़ार आपके पास एनरोल्ड हैं या स्टार्टअप डीपीआई में है, तो उसमें 500 की संख्या नहीं लगता आपको काफ़ी कम है?
हाँ, लेकिन चूंकि हम बहुत डोमेन स्पेसिफिक में हैं कि हम जो बहुत हाई एंड टेक्नोलॉजी पे काम कर रहे हैं, जैसे ब्लॉकचेन में काम कर रहे हैं, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे काम कर रहे हैं, हमारे साथ वही अभी रजिस्टर्ड हैं, बट हम इस संख्या को बहुत जल्दी ही बढ़ा रहे हैं। छिहत्तर हज़ार जो रजिस्टर्ड हैं वो हो सकता है कि टेक्नोलॉजी में ना हो, कुछ उसमें जूट में काम कर रहे हों, कुछ कॉटन में काम कर रहे हों, इस तरह से भी हैं। तो ये जो पाँच सौ हैं ये पूरी तरह से जिनको हम मेंटर सपोर्ट भी दे रहे हैं, कुछ हमसे इनडायरेक्टली भी जुड़े हैं, जैसे कि हमारी वो लैब को यूज़ कर रहे हैं, हमारे यहाँ आके बात करके कोई छोटा मोटा प्रोग्राम चलता है उसमें करते हैं। जैसे हम हैकाथन कराते हैं, अभी हमने शुगर कैन पर एक हैकाथन कराई तो उसमें बहुत अच्छा चार पाँच सौ बच्चों ने पार्टिसिपेट किया, जिसमें हम पचास लाख रुपए जो विनर है उसको दे रहे हैं। तो इस तरह की कई प्रोग्राम्स हम चलाते रहते हैं। पचास लाख जो हमने अपने पाँच सौ के करीब बताया जो हमसे रेगुलर हमारे साथ संपर्क में हैं, अन्यथा अगर हम टोटल डोमेन देखें मिनिस्ट्री का तो दो तीन हज़ार से ज़्यादा ही होगा।
जी, मैंने जो है जो रिसर्च किया और मैंने देखा आपके पास फंड काफ़ी है, लेकिन जिस मुताबिक फंड है उस हिसाब से उसका डिसबर्समेंट नहीं है, कारण क्या है?
चूँकि ये गवर्नमेंट का फंड है तो जो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस है हम उसके हिसाब से ही करते हैं। बट कई बार हमने ऐसा देखा है कि हम जैसे फंड देते हैं तो उसके लिए वो एज ए कंपनी रजिस्टर्ड होना चाहिए, तो बच्चे नए होते हैं उनको पता ही नहीं होता है कि हमें कंपनी कहाँ रजिस्टर्ड करनी है। तो जब उनको हम सलाह देते हैं कि नहीं आप पहले जाके एम सी ए में मिनिस्ट्री ऑफ जो कंपनी अफेयर्स होते हैं उसमें जाके आप अपने पहले इस कंपनी को रजिस्टर्ड कराइए, उसमें दो तीन महीने का समय लग जाता है। तो अब लोगों की समझ में आ रहा है, अब ये प्रोसेस फास्ट होगी। अभी तक प्रॉब्लम यही होती थी कि उनको ये जानकारी ही नहीं होती थी कि कौन से डॉक्यूमेंट हमको चाहिए हैं गवर्नमेंट से फंड लेने के लिए। अब जो नए बच्चे आ रहे हैं वो थोड़े स्मार्ट आ रहे हैं, तो उनका जो डिसबर्समेंट है वो जल्दी हो रहा है और मुझे लगता नहीं कि हम बहुत ज़्यादा डॉक्यूमेंटेशन करवाते हैं और ये प्रोसेस फास्ट होगी। अब ये
दूसरा क्या है कि अरविंद जी, जैसे सॉफ्टवेयर को लेकर, सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट को लेकर सरकार काफ़ी पॉजिटिव है और ये फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी जो डॉलर की हम उसकी बात करते हैं, किस प्रकार से आपका डिपार्टमेंट इस टारगेट को अचीव करने के लिए गवर्नमेंट के साथ चल रहा है?
देखिए, जो फाइव ट्रिलियन इकोनॉमी की हम बात कर रहे हैं उसमें वन ट्रिलियन डिजिटल इकोनॉमी का टारगेट है और मैं आपको बता दूं करीब 250 बिलियन यूएस डॉलर तो आज की डेट में हम सॉफ्टवेयर सर्विसेज का एक्सपोर्ट ही कर रहे हैं। तो ये हमने कई भागों में डिवाइड कर रखा है, जिसमें 250 बिलियन यूएस डॉलर आज की तारीख में हमने कहा कि सॉफ्टवेयर सर्विसेज से है, जिसको हमें 2025 तक 300 बिलियन यूएस डॉलर लेके जाना है। 70 से 80 बिलियन डॉलर का हम सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में टारगेट कर रहे हैं, क्योंकि सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में हम बहुत पीछे हैं। हमारा जो एक्सपोर्ट सॉफ्टवेयर सर्विसेज का है बहुत अच्छा है, करीब जो टोटल सर्विसेज में एक्सपोर्ट इंडिया से होता है उसमें मोर देन 50 परसेंट एक्सपोर्ट हमारा सॉफ्टवेयर से है। बट सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट में एनी how हमने अभी तक बहुत अच्छा नहीं किया है, तो नेक्स्ट टारगेट हमारा उससे है। दूसरा, इस समय गवर्नमेंट का जो इलेक्ट्रॉनिक्स इंडस्ट्री और सेमीकंडक्टर इंडस्ट्री पे बहुत ज़्यादा ध्यान है। अभी भारत सरकार ने एक स्कीम लाई है सेमी कॉन करके, जिसमें सेमी कंडक्टर चिप्स जो बनाएँगे, उनकी लैब्स लगाएँगे, फाउंड्रीज लगाएँगे, उन पर छिहत्तर हज़ार करोड़ गवर्नमेंट खर्च कर रही है। तो ये जो पूरा डिजिटल इकोनॉमी है, इसमें हमारा पूरा एक ट्रिलियन का जो हमारा टारगेट है, हमको लगता है कि हम समय से पहले ही पूरा कर लेंगे, क्योंकि अब इस समय भारत सरकार ने पूरा पब्लिक डिजिटल इंफ्रास्ट्रक्चर तैयार कर रखा है। आप देखिए कि करीब हम लोग सात बिलियन के आसपास पर मंथ यूपीआई के ट्रांजैक्शन कर लेते हैं। मतलब कोई देश सोच भी नहीं सकता इतना बड़ा सिस्टम बनाने के लिए। जो हम आधार जो हमारा है बायोमेट्रिक सिस्टम है 1.3 बिलियन लोगों को हमने रजिस्टर्ड कर दिया है। कोई और दूसरा देश ये सोच भी नहीं सकता कि 1.3 बिलियन बायोमेट्रिक ऑथेंटिकेशन हो जाएँगे, 7 बिलियन पर मंथ ट्रांजैक्शंस हो जाएँगे, 107 यूनिकॉर्न बन जाएँगे पिछले तीन चार साल में। तो ये कोई और देश सोच भी नहीं सकता जो नंबर्स हमने किए हैं, नंबर अचीव किए हैं। और हमें पूरा I am sure कि हम ये वन ट्रिलियन की डिजिटल इकोनॉमी के टारगेट को समय से पहले ही पूरा कर लेंगे।
हमारी बहुत बहुत शुभकामनाएँ आपके साथ हैं। और एक आखिरी सवाल कि जो आज का यूथ है, जो बच्चे स्टार्टअप करना चाहते हैं, आप उनको क्या संदेश या सलाह देना चाहेंगे?
हम उनको यही सलाह देंगे कि नौकरी की तरफ ना भागें। अगर उनके दिमाग में कुछ भी आइडिया है तो सबसे पहले वो आइडिया अपने फ्रेंड्स के साथ टेस्ट करें कि ये वास्तव में आइडिया है, क्या इस ये आइडिया अपने आप में यूनिक है। और अगर यूनिक है, आपको लगता है कि, और यूनिक दो तरह से हो सकता है, या काम वो किसी ने आज तक ना किया हो, दूसरा ये भी हो सकता है कि किसी ने पूरी दुनिया में काम किया हो लेकिन उस कॉस्ट इफेक्टिव मैनर से ना किया हो जिस कॉस्ट इफेक्टिव मैनर से आप कर सकते हैं। हमारे पास लोग आते हैं कि साहब ये रोबोट बना रहा हूँ मैं, तो मैं उनसे पूछता हूँ कोई रोबोट तो दुनिया में पहले ही बन चुके हैं, रिमोट कंट्रोल तो पहले ही बन चुके हैं, फिर आप क्या कर रहे हैं? तो वो कहते हैं कि साहब मैं एक बटे दस कॉस्ट में बना रहा हूँ। तो ये भी एक यूएसपी है। अगर आपके पास कोई अपनी किसी भी आइडिया में यूएसपी है तो भारत सरकार की कई डिपार्टमेंट्स की, सभी डिपार्टमेंट की मुझे लगता है, चाहे वो मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चर हो, चाहे डिपार्टमेंट ऑफ टेलीकम्युनिकेशन हो, चाहे वो डीपीआईआईटी हो, चाहे बायोटेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट हो, चाहे डिफेंस हो, चाहे वो एग्रीकल्चर, सभी डिपार्टमेंट की कोई ना कोई ऐसी स्कीम्स चल रही हैं जो स्कीम इन आइडियाज़ को सपोर्ट करना चाहती हैं और पॉजिटिवली सपोर्ट करना चाहती हैं, सिर्फ नाम के लिए सपोर्ट नहीं करना चाहती हैं। उन स्कीम के बारे में अध्ययन करें जहां उनका प्रोडक्ट फिट होता है और उस स्कीम में ज़रूर पार्टिसिपेट करें और उसका लाभ लें और वो ज़रूर अपने आइडिया को प्रोडक्ट में कन्वर्ट कर पाएंगे और यूनिकॉर्न बनेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद हमसे बात करने के लिए। श्री अरविंद कुमार जो महानिदेशक हैं software technology park of India के, उन्होंने बहुत सारी बातें बताई और बताया कि किस प्रकार आज के युवा अपना सॉफ्टवेयर प्रोडक्ट बना सकते हैं, स्टार्टअप कर सकते हैं और सॉफ्टवेयर एक्सपोर्ट के अंदर बहुत ज़्यादा संभावनाएं हैं। सरकार सबको मदद करने के लिए तैयार है, बशर्ते उस योजना की जानकारी युवाओं को होनी चाहिए। उसके लिए वेबसाइट का एड्रेस हमने नीचे दिया है, आप उसको भी देख सकते हैं, उस पर जा सकते हैं। अगले सप्ताह किसी और कार्यक्रम में आपसे फिर करेंगे मुलाकात। तब तक के लिए दीजिएगा इजाज़त। नमस्कार।